होली से पहले कर्मचारियों के लिए आई ढेर सारी खुशियाँ। सरकार ने कर्मचारी के लिए खोला खुशियों का पिटारा। जानते हैं सभी खबरों को विस्तार से। इससे पहले सभी केंद्रीय कर्मचारी, राज्य कर्मचारी और pension भोगियों का आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, वीडियो को लाइक जरूर कर दें क्योंकि लाइक ही हमारी मेहनत का फल होता है। और साथ में चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि कर्मचारियों से संबंधित अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए जानते हैं खबरों को विस्तार से बिना किसी देरी के। केंद्रीय कर्मचारियों की फिर से खुशखबरी मिलने वाली है। इस महीने एक बार फिर से महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी हो सकती है, जिससे कर्मचारियों की सैलरी में फिर से इजाफा होगा। जनवरी 2022 में महंगाई भत्ते में कितना इजाफा होगा ये तय हो नहीं हुआ है। एआईसीपीआई इंडेक्स के आंकड़ों के अनुसार तीन प्रतिशत के DA की बढ़ने की उम्मीद है। आइए जानते हैं कर्मचारियों की DA में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है तो सैलरी में कितना होगा इजाफा। बजट 2022 से पहले FITMENTFACTOR को लेकर काफ़ी चर्चाएं हो रही थी, जिस पर फैसला आ सकता है। अगर ऐसा हुआ तो न्यूनतम सैलरी में भी बढ़ोतरी होगी, लेकिन फिलहाल महंगाई भत्ते को लेकर एआईसीपीआई इंडेक्स का आंकड़ा क्या कहता है, आइए जानते हैं। एआईसीपीआई आंकड़ों से तय होगा DA. एक्सपर्ट के मुताबिक जनवरी 2022 में महंगाई भत्ता में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की जा सकती है, यानी तीन प्रतिशत इजाफा होने पर कुल DA इकतीस फीसदी से बढ़कर चौंतीस फीसदी हो सकता है। एआईसीपीआई आंकड़ों के अनुसार अभी नवंबर 2021 तक के आंकड़े सामने हैं। इसके हिसाब से महंगाई भत्ता चौंतीस फीसदी है। जून 2021 तक के आंकड़ों के हिसाब से जुलाई 2021 के लिए महंगाई भत्ता इकतीस फीसदी बढ़ाया जा चुका है, यानी अब इसके आगे के आंकड़ों के मुताबिक महंगाई भत्ते का कैलकुलेशन होगा और इसमें अच्छी बढ़ोतरी मिल सकती है। चौंतीस परसेंट DA पर कैलकुलेशन, तीन परसेंट महंगाई भत्ता बढ़ने के बाद कुल DA चौंतीस परसेंट हो जाएगा। अब अठारह हज़ार रुपये की बेसिक सैलरी पर कुल अगर सालाना कैलकुलेशन किया जाए तो महंगाई भत्ता तिहत्तर हज़ार चार सौ चालीस रुपये होगा, लेकिन अंतर की बात करें तो सैलरी में सालाना इजाफा चौंसठ सौ अस्सी रुपये मिलेगा। अगर कर्मचारी की बेसिक न्यूनतम वेतन अठारह हज़ार रुपये है तो उसको चौंतीस परसेंट के हिसाब से इकसठ सौ बीस रुपये मिलेंगे और इकतीस प्रतिशत के हिसाब से उसको पचपन सौ अस्सी रुपये मिल रहे हैं। तो टोटल आपका डिफरेंस पाँच सौ चालीस रुपये प्रति माह हो गया और सालाना जो सैलरी में इजाफा होगा वो चौंसठ सौ अस्सी रुपये होगा। और अधिकतम बेसिक वेतन की बात की जाए तो छप्पन हज़ार नौ सौ बेसिक पे पर चौंतीस परसेंट के हिसाब से जो महंगाई भत्ता है वो उन्नीस हज़ार तीन सौ छियालीस रुपये बनता है। और अब तक महंगाई भत्ता जो मिल रहा था वो सत्रह हज़ार छः सौ उनतालीस, तो एक महीने का जो डिफरेंस आया आपका सत्रह सौ सात रुपये, यानी सालाना सैलरी में लगभग बीस हज़ार चार सौ चौरासी रुपये का इजाफा देखने को मिलेगा।